क्या आपकी ज़िंदगी में हर कार्य धीरे-धीरे होने लगा है? किसी कार्य में आपको उत्साह नहीं लगता, किसी कार्य में मन नहीं लगता, कहीं जाने की इच्छा नहीं होती, कोई भी कार्य नया आप करने जाते हैं तो उसमें अनेकों प्रकार की विघ्न बाधाएं उत्पन्न होती हैं, कभी भी समय पर पैसा नहीं मिल पाता, कर्ज लेकर के ही कोई काम करना पड़ता है। तो आपको शायद पता नहीं होगा कि आपके घर में आपके द्वारा जो आपके जूते चप्पल रखे गए हैं वह इस तरह का नकारात्मक प्रभाव छोड़ते हैं कि आपकी ज़िंदगी बद से बदतर हो सकती है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके जूते चप्पल आपको किस प्रकार से असहयोग कर रहे हैं, ज़िंदगी में तकलीफ दे रहे हैं, आपको ज़िंदगी में आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा ला रहे हैं और उसे किस प्रकार के उपाय करके उससे बचा जा सकता है और क्या करें ताकि इस तरह की नकारात्मक ऊर्जा से बचें। इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो को अंत तक देखें कि आपके जूते चप्पल ही आपकी ज़िंदगी को कैसे बर्बाद कर रहे हैं। नमस्कार, मैं ज्योतिषी r h soni पिछले 40 वर्षों से यंत्र मंत्र तंत्र रत्न दान दक्षिणा पूजा पाठ होम हवन जप तप और रुद्राक्ष के द्वारा लोगों की समस्याओं का समाधान करता आ रहा हूँ। आपने जो कपड़ा पहन रखा है उसके बाद किसी चीज़ पर अगर लोगों की नज़र पड़ती है तो वो हैं आपके जूते चप्पल। जूते चप्पल आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम स्थान रखते हैं। जूते चप्पल आपको हजारों बार कांटों से ठोकरों से बचाते हैं, लेकिन हमने देखा है इसका नकारात्मक प्रभाव। लोग घरों में अपने जूते चप्पल को रख देते हैं और कभी-कभी तो तितर-बितर रखते हैं। कुछ लोगों को हमने देखा है ऐसा होता है कि उनके पास पचासों जोड़ी जूते पड़े हुए, जो उन्होंने 20 साल पहले पहना है उस जूते को भी यादगार के रूप में सजा करके रखते हैं। जूते टूट गए हैं, फट गए हैं, चप्पल टूट गया है, फट गया है। जैसे आप बाहर से आते हैं तो आप कहाँ से आ रहे हैं ये पता नहीं है। तो सबसे पहले क्या करते हैं कि जूते चप्पल को हम घर के बाहर निकाल देते हैं या घर में किसी स्थान पर निकाल देते हैं। उस स्थान पर जूते के साथ आई हुई ऊर्जा रहती है। अब क्या होता है, धीरे-धीरे जूते पुराने हो गए, फट गए, तो पुराने देखिए जो पहना हुआ जूता है, जो पहना जा रहा है, उसमें केतु का निवास होता है, लेकिन जो जूते रख दिए गए हैं उस पर राहु और शनि का निवास हो जाता है। तो राहु और शनि नकारात्मक ऊर्जा के कारक हैं। तो मैं ये समझाना चाहता हूं आपको कि आपके घर में अगर फटे पुराने जूते हैं तो ये ध्यान रखिए कि आपके घर की इनकम कम होगी, आपके घर में कलह का वातावरण बनेगा, आपके घर के बच्चे आपका कहा नहीं मानेंगे, परिवार में एक दूसरे के बीच वैमनस्यता बनी रहेगी, कोई किसी का कहा नहीं मानेगा। व्यापार कर रहे हैं तो उसमें बार-बार रुकावटें नजर आएंगी और नौकरी कर रहे हैं तो उसमें प्रमोशन नहीं हो पाएगा जल्दी। काम के साथ जो लोग आपके साथ काम करने वाले हैं उनके कारण आपकी मानसिक स्थिति खराब रहेगी। और घर में सबसे बड़ी पहचान तो ये है इसकी कि घर में जब आएंगे ना तो बाहर तो बड़ा ही खुशहाल रहेंगे, बड़े ही लोगों से हंस बोल करके मिलेंगे, लेकिन जैसे ही आप घर में प्रवेश करेंगे वैसे ही मन, मन मस्तिष्क पर एक प्रकार की उदासी छा जाएगी।
और नकारात्मक ऊर्जा से आप सराबोर हो जाएंगे और घर के परिवार के किसी भी व्यक्ति की बात आपको अच्छी नहीं लगेगी और जो खाना आपको रोज़ अच्छा लगता है वो ख़राब लगने लगेगा। चिढ़ करके बात करेंगे, जिससे परिवार में धीरे धीरे कलह का वातावरण उत्पन्न होता है। आप चिढ़ करके बोलेंगे तो आपके बच्चे नाराज़ होंगे, पत्नी नाराज़ होगी, परिवार के बड़े बुजुर्ग सदस्य हैं तो वो नाराज़ होंगे, बड़े हैं आप तो छोटे नाराज़ होंगे। इस तरह से जूतों का, चप्पल का बहुत ही बड़ा असर आपकी ज़िंदगी पर पड़ता है। जो फटे पुराने जूते हों उन्हें घर से बाहर निकाल देना चाहिए। तो देखिए, फटे पुराने जूते अगर आपके घर में पड़े हैं और आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा का हमेशा संचार हो रहा है, घर का वातावरण ठीक नहीं है, तो ये समझ लीजिएगा और ज़रूर ध्यान रखिए कि ये हो रहा है तो आपके जूते और चप्पलों के कारण हो रहा है। तो सबसे पहली बात है कि जूता अगर फट गया है, पुराना है, तो उसे सजा करके अगर आप घर में रख रहे हैं अपनी याददाश्त के लिए, तो हमेशा चाहिए कि किसी भी समय दस दिन, पंद्रह दिन में, महीने, दो महीने में उसको हमेशा साफ़ सफाई उसकी करते जाएं। और जो जूता आप नहीं पहनना चाहते हैं, नहीं पहन रहे हैं, तो कोशिश करें कि वो न पहनते हैं तो ठीक है, उसको निकाल करके बाहर फेंक दें। यदि आपको रखना ही है तो उसको एक बार फिर से पॉलिश करवा करके उसको साफ़ करके, ताकि जो बाहर से आप उसके जूते में मिट्टी लेकर के आए हैं, धूल लेकर के आए हैं, नकारात्मकता लेकर के आए हैं, उसके साथ अभी तक पड़ी हुई है, किस किस जगहों से आप गुजरे हैं, कहाँ कहाँ की मिट्टी आपके पैर में लगती हुई आई है आपके घर में, ये आपको पता नहीं है। और हो सकता है कि किसी अदृश्य स्थान की ऐसी मिट्टी आई हो जहां हमेशा नकारात्मक ऊर्जा ही रहती हो, उसके साथ आपके घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश कर गई हो और धूल मिट्टी उसी के साथ पड़ी हुई हो। तो मैं चाहता हूं कि आपको देखिए, यह आपको समझना होगा कि आपके घर में अगर जूते चप्पल हैं तो उन्हें पूरी तरह से साफ सफाई करके ही घर में इकट्ठा करके रखें, अन्यथा उसे अपने घर से दूर हटा दें या कहीं ऐसी जगह रखें जहाँ से कि उसकी नकारात्मकता चारों तरफ न फैले। घर से बाहर कोई स्थान हो या कोई भी चीज़ हो, आप देखिए ये बचाना आपका काम है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि जूते चप्पल की नकारात्मकता की वजह से शनि और राहु हमेशा अपना नीच प्रभाव देने लगते हैं। और आप ध्यान रखिए, शनि देव नीच के हो जाएं तो क्या करेंगे, आपका आध्यात्मिकता से मन हट जाएगा, पूजा पाठ से मन हट जाएगा और आपको कभी भी अच्छी बातें अच्छी लगेंगी ही नहीं। राहु नीच का हो जाए, राहु क्रूर हो जाए, राहु पाप ग्रह हो जाए, एक तरह से पाप ग्रह ही है, राहु पाप अपना दिखाने लगे, तो राहु के खराब हो जाने से व्यक्ति नशे का शिकार होने लगता है। उस नशे के शिकार में लोगों को बात बेबात बोलता है तो घर में कलह उत्पन्न होता है। तो राहु को भी ठीक करने के लिए जूते चप्पलों को ठीक से रखना होगा। और मैं अब आपको बताता हूं कि इससे बचने का उपाय क्या है। तो सबसे पहला उपाय यह है कि ख़राब जितने भी जूते चप्पल हों उन्हें फेंक दें। पहला उपाय यह है। अगर आप फेंकना नहीं चाहते हैं तो ये ऐसी जगहों पे कपूर का पाउडर छिड़का करें जहां आप जूते रखते हैं।
कपूर के पाउडर के छिड़कने से वहाँ की नकारात्मक ऊर्जा वहीं पे दब करके रह जाएगी, वो फिर फैलेगी नहीं। अब तीसरी बात यह है कि आप जब भी घर में पूजा करते हैं तो धूप दीप जो भी जलाते हैं वो घर के सभी कोनों में भी दिखाया जाना चाहिए। आप जहाँ पूजा करते हैं उस स्थान से उठ करके घर के जितने कोने हैं उन कोनों में अगर धूप दीप दिखाते हैं तो कोनों में एकत्रित नकारात्मक ऊर्जा वहाँ से हट जाती है और धूप दीप के कारण जब बाहर आती है तो धीरे धीरे आप जब जैसे ही दीप लेकर के बाहर आएंगे, अगरबत्ती लेकर के बाहर आएंगे या धूप लेकर के वहाँ से चलेंगे तो आगे आगे हटती रह जाएगी और दरवाजे से बाहर निकल जाएगी। इसलिए सभी प्रकार के सभी कोनों से होते हुए द्वार तक आइए और द्वार के बाद फिर ले आकर के जहाँ लगाना है उसे लगा दीजिए। इससे नकारात्मक ऊर्जा पूरी तरह से हट जाएगी। इसके बाद अगर इस तरह की स्थिति से आप गुजर रहे हैं तो सोमवार और शनिवार को जल में काला तिल डाल करके भगवान शिव को अर्पण करें और उनसे प्रार्थना करें कि किसी भी प्रकार के हमारे जीवन में त्रुटि हो रही हो, गलती हो रही हो तो क्षमा करें और अनजाने रहस्यों से जिसके कारण हमारा परिवार कलह के कारण बर्बाद हो रहा है या कलहपूर्ण जीवन बिता रहा है या नकारात्मक ऊर्जा से हम परेशान हैं या धन की कमी हो रही है, व्यापार में वृद्धि नहीं हो रही है, स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो ये ध्यान रखिए कि काला तिल पानी में डाल करके शिव जी को सोमवार और शनिवार चढ़ाएं। इससे आपके जीवन में सौभाग्य प्राप्त होगा और दुर्भाग्य का नाश होगा। इसके बाद अगर आपको मुझसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क करना है या अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना है तो इस वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें और मुझसे संपर्क कर सकते हैं। हमने मेंबरशिप प्लान बनाया है। इस चैनल में ज्वाइन बटन में आप क्लिक करके मेंबरशिप ले सकते हैं। हमने अपने मेंबर्स के लिए खास करके कुछ ऐसे वीडियो बनाए हैं जो वीडियो देख करके आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण स्वयं कर सकते हैं। और जब आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करने लगेंगे तो आपको पता चलने लगेगा कि आपके जीवन में क्या सही है और क्या गलत है। इसके अलावा यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, शेयर करें, लाइक करें तथा आपके मन में किसी भी प्रकार के विचार हों तो कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजें ताकि मैं उसका जवाब दे सकूं और आपको समाधान मिल सके। नमस्कार, धन्यवाद।